ओम शांति। आज स्नेह के सागर बाप दादा अपने स्नेह में समाये हुए बच्चों से मिलन मनाने के लिए आए। बाबा ने हमें स्मृति दिलाई कि ये समय है वायुमंडल को परिवर्तन करने का और इसे परिवर्तन करने के लिए बेहद की वैराग्य वृत्ति इमर्ज करनी है। आज इसी विषय पर बाबा ने हमें शिक्षाएं दी जिनको हम रिवाइज़ करेंगे। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 14 मई 2023 के बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों को। वर्तमान समय की आवश्यकता क्या है? बेहद की वैराग्य वृत्ति का वायुमंडल बनाना। माया का प्रभाव कैसा है? माया की समझदारी से रॉन्ग में भी अपने को राइट समझते हैं। अगर रॉन्ग के लिए इशारा देते हैं तो माया की समझदारी होने के कारण अपने को बहुत समझदार समझते हैं। माया से योग लगाने वाले भी अचल अटल योगी हैं, इसलिए रॉन्ग और राइट का फर्क नहीं समझते। मायावी योगी व मायावी ज्ञानी समझदार ईश्वरीय समझ से किनारा करा देती है। माया की छाया मन और बुद्धि को वशीभूत कर देती है, जो यथार्थ निर्णय नहीं कर सकते। स्नेह की विशेषता क्या है? स्नेह में बहुत शक्ति है। स्नेह अव्यक्त को व्यक्त में लाता है। जहाँ स्नेह है वहाँ मेहनत मेहनत नहीं लगती, मुश्किल मुश्किल नहीं लगती। ये ईश्वरीय स्नेह सिवाय बाप और बच्चों के किसी को भी प्राप्त नहीं होता है। जो परमात्म प्यार में खोए हुए रहते हैं उनको इस प्यार से कोई हटा नहीं सकता है। परमात्म प्यार में खोई हुई आत्मा की झलक और फलक, अनुभूति की किरणें इतनी शक्तिशाली होती हैं जो कोई भी समीप आना तो दूर, लेकिन आंख उठाकर भी नहीं देख सकता। बाप दादा ने आज टीचर्स प्रति क्या शिक्षाएं दी? सेवा में बेहद की वैराग्य वृत्ति अन्य आत्माओं को और समीप लाएगी। बेहद के वैराग्य वृत्ति का पाठ पक्का करके दिखाओ, क्योंकि निमित्त हो। मुख की सेवा संपर्क में लाती और वृत्ति से वायुमंडल की सेवा समीप लाएगी। निमित्त आत्माएं ही निर्माण बन निर्माण का कर्तव्य बहुत सहज कर सकती हैं। जैसे टीचर्स का टाइटल है तो जैसा टाइटल है वैसे विशेष बेहद के वैराग्य वृत्ति का वायुमंडल बनाने में टाइट रहना। बेहद के वैराग्य वृत्ति का वायुमंडल बनाने में हल्के नहीं रहना, क्योंकि निमित्त टीचर्स का वायुमंडल अनेकों तक पहुंचता है।
बाबा ने आज दिव्य बुद्धि के विषय में क्या कहा? ब्राह्मण जन्म लेते ही हर बच्चे को दिव्य बुद्धि का वरदान मिलता है। समय पर दिव्य बुद्धि काम नहीं करती तो रजिस्टर में दाग लग जाता है। इस दिव्य बुद्धि पर किसी भी समस्या का, संग का व मनमत का प्रभाव ना पड़े तब रजिस्टर बेदाग रह सकता है। हम कौन हैं? निश्चिंत, बेफिक्र, स्नेही बच्चे, समीप आत्माएं, निमित्त आत्माएं, ब्लेसिंग की पात्र आत्माएं, कर्मों की गुहे गति के ज्ञाता, सर्वश्रेष्ठ भाग्यवान आत्माएं। आज बाप दादा ने किन बच्चों को याद प्यार दी? सर्वश्रेष्ठ भाग्यवान आत्माओं को, सदा सेवा में समर्थ बन, समर्थ बनाने के निमित्त आत्माओं को, सदा सर्व प्राप्तियों की अनुभूति में समाई हुई श्रेष्ठ आत्माओं को, सदा परखने की, निर्णय करने की शक्ति को तीव्र बनाने वाली समीप आत्माओं को, सदा न्यारे और प्यारे दोनों का बैलेंस रखने वाली ब्लेसिंग की पात्र आत्माओं को। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम आत्माएं ब्लेसिंग्स की पात्र बन सकें, इसके लिए न्यारे और प्यारेपन के बैलेंस पर हम अटेंशन देंगे और साथ-साथ स्वयं समर्थ बन अन्य आत्माओं को भी समर्थ बनाएंगे। ओम शांति।